नमस्कार, आप देख रहे हैं Deh Ke Mudde, मैं हूं अंजलि। Deh Ke Mudde में आज हम बात करेंगे भारत Pakistan संबंधों की और इस मुद्दे पर आज हमारे साथ बातचीत के लिए मौजूद हैं परम विशिष्ट सेवा मेडल और पूर्व उप थल सेना अध्यक्ष लेफ्टिनेंट जनरल निरंजन सिंह मलिक। मलिक जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे स्टूडियो में।
धन्यवाद।
जनरल मलिक, भारत पाक संबंधों को लेकर ये हमेशा से कहा जाता रहा है कि दोनों देशों के जो रिश्ते हैं उसमें विश्वास की भारी कमी है, यानी कि ट्रस्ट डेफिसिट है। आज एक सवाल जो न सिर्फ ये दोनों देश पूछ रहे हैं बल्कि पूरा विश्व पूछ रहा है कि क्या इन दोनों देशों के बीच कभी सुलह हो पाएगी और विवाद सुलझ पाएगा या सिर्फ क्रिकेट खेल कर दोनों देश खुश होते रहेंगे?
देखिए, मैं तो मिलिट्री आदमी वाला आदमी हूँ, फौजी हूँ, और मैं युवा को भी सबको यही कहना चाहता हूँ कि आप लोगों को फ्यूचर देखना है, Pakistan कभी भी भारत का दोस्त नहीं बन सकता, क्योंकि उसकी जो पहचान है, Pakistan की अपनी कोई पहचान नहीं है, उसकी सिर्फ पहचान है कि ये एंटी India है।
तो आप जी। जी।
अगर किसी को पूछे Pakistan क्यों, कहते हैं हम एंटी, एंटी India, उसकी, उस, उसकी पहचान ही दूसरी तरह से है।
जी।
और वो Pakistan तब तक है जब तक वो एंटी India रहेगा।
जी।
जिस दिन वो एंटी India ख़त्म हो जाएगा वो Pakistan नहीं रहेगा, उस दिन वो पंजाब, बलूचिस्तान, सिंध बन जाएगा, अलग अलग बन जाएगा उसी प्रकार से।
जी।
तो इसलिए उनको अपने अस्तित्व को रखने के लिए ये करना पड़ रहा है।
जी।
और उनकी मिलिट्री जो है वो इनको, इनकी मदद करती है, क्योंकि मिलिट्री को भी अपना अस्तित्व बनाने रहने, रखने के लिए उन्हें ये दिखाना पड़ रहा है कि हम हाँ, अगर मिलिट्री को आप डाउन करोगे, मिलिट्री की बात नहीं मानोगे तो हिंदुस्तान आके तुम्हारे ऊपर कब्जा कर लेगा।
जी।
जबकि भारत का ऐसा कोई वो नहीं है, एज it is हमारी अपनी समस्याएं हैं, हम उन्हीं से डील कर लें। और वो, वो देश तो आज उस हालत में हो गया है कि वहाँ पे तो अगर कोई आदमी किसी को इनवाइट भी किया जाए तो वहाँ बड़ी मुश्किल से सोच, सोचना पड़ता है।
डर।
रोज़ाना वहाँ बम ब्लास्ट होते हैं, रोज़ाना वहाँ बुरा हाल है, आपस में मर रहे हैं, शिया सुन्नी लड़ रहे हैं। पहले उन्होंने हिंदू को उनको निकाला, अब शियाज के पीछे पड़े हुए हैं, थोड़े दिनों में आपस में उनकी फैक्शंस होएंगे, उनमें शुरू हो जाएगा। बिल्कुल मानता हूँ कि हमारे युग में इस, इस समय तो ये नहीं हो सकता है, और शायद हो जबकि अगर Pakistan ब्रेकअप होता है और उसमें सिंध, बलूचिस्तान अलग-अलग और नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर अलग-अलग कंट्रीज़ बनते हैं और वो अपना वो, वो लोग शायद हमसे कुछ रिश्ता रखना चाहें। पंजाबी, पंजाबी मुसलमान कभी नहीं करेगा।
जी। एक और बहुत अहम मुद्दा है सियाचिन का, क्या कहना है सियाचिन के मुद्दे पर आपका?
पहली चीज़ तो मैं देशवासियों को सभी को कहना चाहूँगा और युवा को, वर्ग को, you know, अभी पर्टिकुलरली कि सियाचिन जो है ना, सियाचिन तो हमारा हिस्सा है, ठीक है ना। अब इस वक्त हमारी सेना सियाचिन में नहीं है, हमारी सेना सल्टरो रिज पे है, जो सियाचिन के पश्चिम में Pakistan के ऑक्यूपाइड Pakistan का कश्मीर जो है उसके अंदर है।
जी। हम्म।
तो पहली चीज़ तो हमें यह समझना चाहिए कि सियाचिन का मुद्दा नहीं है, मुद्दा है सल्टारो रिज का, और जिसके Pakistan जिसके बाईं साइड पश्चिम में बैठा हुआ है, वहाँ से उसको हटाने का। दूसरी चीज़ आती है इसका डीमिलिटराइजेशन, जिसका कि आपने सवाल किया कि वहाँ से फ़ौजों को हटाया जाए, किस लिए, क्या ज़रूरत है हमें फ़ौजों को वहाँ से हटाने की?
जी।
आज हमारी सेना वहाँ पर तैनात है, आज हमारी सेना वहाँ पर इतना अपने आप को एक्लेमेटाइज कर चुकी है कि जो पहले हुआ करती थी हमारे साथ कैजुअल्टीज़ होती थी, जो you know natural बर्फ़ की वजह से या हाई ऑल्टीट्यूड की वजह से, आज वो समस्या नहीं है। साथ के साथ में हमारी लॉजिस्टिक्स, जो उनको सामान पहुंचाने की, जो उनको मदद पहुंचाने की, रसद पहुंचाने की सारी समस्याएं जो हैं वो भी पूरी की पूरी हो गई हैं। तो हमें कोई आवश्यकता नहीं, ये आवश्यकता Pakistan को है।
जी।
पाकिस्तानी फ़ौज इस वक्त ये चाहती है अपने देश को दिखाना कि हमने भारतीय सेना को वहाँ से हटा दिया है और अब ये हमें ये एक वो हो गया है, क्योंकि Pakistan सेना ने अपने देशवासियों को बोला हुआ है कि हम सियाचिन पे बैठे हैं।
जी।
वो सियाचिन पे नहीं, वो सियाचिन से पता नहीं कितनी दूर बैठे हुए हैं।
जी। जी।
उन्हें तो, और उनकी Janta को जब ये पता लगेगा तो उनकी सेना का बहुत ही बुरी तरह से इस्तकबाल किया जाएगा।
तो आज Deh Ke Mudde में हमने बात करी भारत Pakistan संबंधों को लेकर। जनरल मलिक ने हमें बताया कि ट्रस्ट डेफिसिट एक बहुत बड़ा कारण है आज के जो इस वर्तमान समय में इन दोनों देशों के बीच संबंध जिस तरह के बने हुए हैं, लेकिन साथ ही उन्होंने ये भी कहा है कि ट्रस्ट डेफिसिट इन दोनों देशों के बीच से कभी खत्म नहीं हो सकता और शायद ही ऐसा कभी हो सकता है कि दोनों देश एक दूसरे पर पूरी तरह से विश्वास कर कर एक दूसरे के साथ मिलजुल कर चल पाएंगे। Deh Ke Mudde में आज बस इतना ही। आपसे फिर मुलाकात होगी एक नए मुद्दे के साथ। तब तक के लिए मुझे आज्ञा दीजिए। नमस्कार।